नमस्कार, आप सभी का BYJU'S IAS Hindi में बहुत स्वागत है। स्टूडेंट्स, मैं आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की इस क्लास में हम 28 अगस्त 2021 के दैनिक क्विज के प्रमुख प्रश्नों को देखेंगे। इसके पहले आप सभी लोगों के लिए एक घोषणा है BYJU'S IAS सेमिनार के संदर्भ में कैसे करें समसामयिकी अर्थात करंट अफेयर्स की तैयारी। इसमें आपका मार्गदर्शन BYJU'S IAS के वरिष्ठ शिक्षक श्री रशेष कुमार जी के द्वारा किया जाएगा। यह सेमिनार 29 अगस्त को शाम 4 बजे से आरंभ होगी। इसके लिए आप रजिस्टर कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर में दिया गया है। पहला प्रश्न है स्टूडेंट्स, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, 10 डिग्री जल संधि निकोबार द्वीप समूह को अंडमान द्वीप समूह से अलग करती है। दूसरा है, ग्रेट निकोबार बायोस्फीयर रिजर्व यूनेस्को के मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम की सूची में शामिल है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है या है? केवल एक, केवल दो, दोनों, कोई नहीं। स्टूडेंट्स, निश्चित रूप से पहला कथन हमारा यहाँ पर सही है, दूसरा कथन भी यहाँ पर सही है, क्योंकि ग्रेट निकोबार बायोस्फीयर रिजर्व को सन 2013 में यूनेस्को के मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम के अंदर में भारत के नवे स्थल के रूप में शामिल किया गया था। तो ऐसे में दोनों ही कथन सही हो जाते हैं और सही जवाब इसका हो जाता है सी। समाचार है, India added 557 new species to faunal wealth in 2020 says ZSI। ZSI अर्थात जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, भारतीय प्राणी सर्वेक्षण संस्थान, जिसकी स्थापना 1916 में हुई थी और यह संस्थान पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है। मुख्यालय कोलकाता में है इसका। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हाल फिलहाल में जो क्षेत्र बहुत चर्चा में रहा है वो अंडमान निकोबार वाले क्षेत्र हैं। यहाँ पर जो विकासात्मक गतिविधियों के नए नए प्रोजेक्ट लाए जाने की बातें कही जा रही हैं, उसके संदर्भ में पर्यावरण प्रेमी परेशान हैं। लेकिन ये न्यूज खुश करने वाली है। आप यहाँ पर जरा कुछ मुख्य प्रजातियों के ऊपर में ध्यान दें जिनकी हाल फिलहाल में खोज हुई, जो कि आपकी परीक्षा के लिए भी महत्वपूर्ण हो सकती हैं। जैसे आप यहाँ पर एक वाइपर को देख रहे हैं और ये ग्रीन पिट वाइपर है जिसे त्रिमेरोसोरस सालाजार कहा जाता है और ये अरुणाचल प्रदेश के अंदर में खोजा गया। इसके अलावा डेक्कन वोल्फ स्नेक जो कि कर्नाटक के अंदर में खोजा गया। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं स्नेक ईल फ्रॉम केरल। इसके अलावा अगला जो यहाँ पर है वो है स्क्रैप बीटल, जिसकी खोज ग्रेट निकोबार के क्षेत्र में की गई। इन सब के बारे में जानकारी जेडएसआई की डायरेक्टर धृति बनर्जी के द्वारा दी गई। इस क्षेत्र के अंदर में दो राष्ट्रीय उद्यान हैं, जिसमें उत्तरी क्षेत्र में कैंपबेल बे का क्षेत्र है और दक्षिणी हिस्से की तरफ गलाथिया नेशनल पार्क है, जिसे मैंने अभी मानचित्र के माध्यम से आपको दिखाया है। मैन एंड द बायोस्फीयर प्रोग्राम की अगर हम बात करते हैं स्टूडेंट्स तो ये एक प्रकार का अंतर सरकारी वैज्ञानिक कार्यक्रम है जिसे यूनेस्को के द्वारा 1971 में शुरू किया गया था और इसका उद्देश्य लोगों को और उनके वातावरण के बीच संबंधों में सुधार के लिए एक वैज्ञानिक आधार उपलब्ध कराना है ताकि पर्यावरण की रक्षा की जा सके। अगला प्रश्न है स्टूडेंट्स, जमरूद की लड़ाई निम्नलिखित में से किसके बीच हुई थी? पहला है कौन बाउंग राजवंश के खिलाफ ब्रिटिश साम्राज्य द्वारा, दूसरा है बाबर के नेतृत्व में तैमूरी और इब्राहिम लोदी के नेतृत्व में अफगान, तीसरा है नेपाल साम्राज्य की गोरखाली सेना और ईस्ट इंडिया कंपनी की ब्रिटिश सेना, चौथा है अफगानिस्तानी अमीरात और सिख साम्राज्य। अगर हम पहले को देखें स्टूडेंट्स तो कोनबाउंग राजवंश, इसे हम लोग हमारे पड़ोस में बर्मा अर्थात वर्तमान का म्यांमार यहाँ पर पाते हैं और निश्चित रूप से ब्रिटिश साम्राज्य की इनके साथ जंगें हुई थी। दूसरे में अगर हम लोग देखें तो 1526 का वाक्य हमारे सामने आता है, पानीपत का प्रथम युद्ध, जिसके अंदर में तैमूरी लोगों ने बाबर के नेतृत्व में, इब्राहिम लोदी के नेतृत्व में अफगानों के साथ जंग लड़ी थी, जिसमें बाबर को जीत हासिल हुई थी। भारत के अंदर में मुगल साम्राज्य की स्थापना का मार्ग प्रशस्त हुआ था। नेपाल साम्राज्य के साथ में ईस्ट इंडिया कंपनी के संबंध तनाव भरे रहे और कुछ झड़पें भी वहां पर देखने को मिली थी। जमरूद की लड़ाई, जमरूद जो कि वर्तमान में पाकिस्तान के अंदर में स्थित है, जब इस जंग की बात आती है तो ये अफगानिस्तानी अमीरात और सिख साम्राज्य के बीच में हुई थी। सिख साम्राज्य जिसका नेतृत्व तो उस समय महाराज रणजीत सिंह के द्वारा किया जा रहा था। दरअसल वर्तमान जो प्रश्न है वो सामने इसलिए आया है क्योंकि अफगानिस्तान जिसे साम्राज्यों की कब्रगाह कहा जाता है, अगर हम आधुनिक विश्व के अंदर में देखें तो सोवियत संघ और अमेरिका दो बड़ी शक्तियां जिन्होंने अफगानिस्तान के अंदर में मात खाई। लेकिन एक दौर में सिख साम्राज्य ने अफगानिस्तानी हमलों को भारत पर होने से रोका था और इसी संदर्भ में महाराजा रणजीत सिंह का नाम आता है। जरा आप संबंधित समाचार को देखिए। Who was Hari Singh Nalwa, the Sikh warrior who won many battles against Afghans. तो मैंने अभी आपको बताया कि रणजीत सिंह के सेनापति रहे और कश्मीर, हजारा, पेशावर आदि क्षेत्रों के राज्यपाल के रूप में इन्होंने काम किया और इन्होंने मुख्य रूप से खैबर दर्रे के माध्यम से अफगानों को भारत के पंजाब क्षेत्र के अंदर में प्रवेश करने से रोका था। अगर ऐसा नहीं किया गया होता तो हो सकता था कि एक बहुत बड़ा हिस्सा अफगानिस्तान के अंदर में शामिल हो जाता। हरि सिंह नलवा ने कसूर का युद्ध, अटक की लड़ाई, पेशावर की लड़ाई, इन युद्धों के अंदर में अफगानों को पराजित किया। इसके अलावा जमरूद की लड़ाई जिसमें हरि सिंह नलवा की मृत्यु हो गई थी और इसमें एक हद तक सफलता सिखों के हाथ लगी थी। अगला प्रश्न है स्टूडेंट्स, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, अपस्ट्रीम तेल एवं गैस उद्योग में भूमिगत या पानी के नीचे कच्चे तेल और प्राकृतिक गैस क्षेत्रों के संभावित खोज शामिल है।
दूसरा है, अपस्ट्रीम तेल एवं गैस क्षेत्र में परिचालन में संलग्न कंपनियां ग्राहकों के सबसे करीब होती हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है या है? केवल एक, केवल दो, दोनों, कोई नहीं। आप लोग स्टूडेंट्स पहले इस बात को समझिए कि तेल और गैस के उत्पादन में जो कंपनियां संलग्न होती हैं, जो अंतिम उपभोक्ता होता है उससे दूरी के संदर्भ में इन्हें अपस्ट्रीम, मिड स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम तीन भागों में विभाजित किया जाता है। जो कंपनियां उपभोक्ताओं के सबसे करीब होती हैं उन्हें डाउन स्ट्रीम के कैटेगरी में रखा जाता है। निश्चित रूप से अपस्ट्रीम के अंदर में वो कंपनियां होती हैं जो कि पानी के नीचे कच्चे तेल और प्राकृतिक गैसों के जो उत्पादक क्षेत्र हैं उसकी खोज में शामिल रहती हैं। लेकिन दूसरा कथन जो है ये वास्तव में डाउन स्ट्रीम कंपनियों के संदर्भ में सही होता है, क्योंकि अपस्ट्रीम कंपनियां ग्राहकों से सबसे अधिक दूरी पर होती हैं और ऐसे में इसका सही जवाब हो जाएगा केवल एक। अब देखते हैं संबंधित समाचार को। Investors meet on opportunities in Indian upstream oil and gas sector. Upstream कंपनियों के जो कार्य हैं वो मैंने बता ही दिए हैं आप लोगों को। खोज और उत्पादन में संलग्न रहती हैं मुख्य रूप से कंपनियां, अंतिम उपभोक्ता से दूर स्थित होती हैं। आप यहां पर भी देख सकते हैं समुद्र के अंदर में या अन्य क्षेत्रों में ये कार्य करती हैं। अगर हम मिड स्ट्रीम कंपनियों की बात करें तो ये जो उत्पाद होते हैं उनको परिवहन साधनों के माध्यम से प्रोसेसिंग प्लांट्स तक लेकर के जाती हैं। इसके बाद में डाउन स्ट्रीम कंपनियां आती हैं जो कि ऐसे उत्पादों को तैयार करती हैं जो उपभोक्ताओं के लिए लाभदायक होते हैं और उनका वितरण करती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं डिस्ट्रीब्यूशन, सेल्स, मार्केटिंग आदि। तो अंतिम उत्पाद उपभोक्ताओं तक पहुंचाने के संदर्भ में डाउन स्ट्रीम कंपनियां महत्वपूर्ण हो जाती हैं और ऐसे में उपभोक्ताओं के सबसे करीब स्थित होती हैं। मिड स्ट्रीम कंपनियां उपभोक्ताओं से मध्यम दूरी पर होती हैं। तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा, यूजफुल कॉन्सेप्ट है एग्जाम के लिए, ध्यान रखें इसको। अगला प्रश्न है स्टूडेंट्स, ब्लैक होल अंतरिक्ष में एक पिंड है जिससे किसी भी तरह का विकिरण बाहर नहीं आ पाता है, ऐसा निम्नलिखित में से इसकी कौन सी विशेषता के कारण होता है? बड़ा आकार, छोटा आकार, कम घनत्व, उच्च घनत्व। इसका सही जवाब है उच्च घनत्व, जिसकी वजह से प्रकाश तक कई बार इससे बाहर नहीं निकल पाता है और ब्लैक होल के आकार के ऊपर में काफी हद तक चीजें निर्भर करती हैं। यह प्रश्न आपके सामने क्यों रखा गया है, जरा आप ये भी समझिए। दरअसल इंडियन एस्ट्रोफिजिसिस्ट इन्होंने कुछ अन्य वैज्ञानिकों के साथ में मिलकर के एक बड़ी विचित्र घटना को देखा और खगोलीय इतिहास के अंदर में ये तीसरी बार ऐसा हुआ कि जब तीन बड़े ब्लैक होल्स के मर्जर को देखा गया। और यह संयोग से हुआ क्योंकि जो ऑब्जर्वर्स थे वो दो गैलेक्सीज, आप यहाँ पर नाम देख सकते हैं एनजीसी 7733 और एनजीसी 7734।
इनके मर्जर की घटना को ऑब्जर्व कर रहे थे और तभी उन्हें एक तीसरी आकृति के बारे में भी जानकारी दिखाई पड़ी। अध्ययन किया गया तो मालूम चला कि ये एक और ब्लैक होल है यहाँ पर। जरा आप कुछ संदर्भों को यहाँ पर समझिए। एनजीसी 7733 और एनजीसी 7734 ये पृथ्वी के निकट स्थित गैलेक्सीज हैं, लेकिन इस बात को आप लोग ध्यान रखें, जितना निकट हमारी गैलेक्सी के एंड्रोमीडा गैलेक्सी है ये उसकी तुलना में काफी दूर है। ये बात ध्यान रखना कि हमारी जो गैलेक्सी है मिल्की वे, उसके निकटतम गैलेक्सी एंड्रोमीडा है। अब यहाँ पर जो ऑब्जर्वर्स थे वो एक्टिव गैलेक्टिक न्यूक्लियाई अर्थात सक्रिय गैलेक्टिक नाभिक को ऑब्जर्व कर रहे थे। सक्रिय गैलेक्टिक नाभिक किसी आकाशगंगा के केंद्र पर स्थित एक चमकदार भाग होता है, इसे एक प्रकार का ब्लैक होल माना जाता है। दरअसल सामान्य रूप से हर एक आकाशगंगा के केंद्र में एक ब्लैक होल स्थित होता है। कई बार जब ये ब्लैक होल बहुत बड़ा हो जाता है और उस आकाशगंगा के अंदर में जो पदार्थ होते हैं उनको अपनी तरफ खींचना शुरू कर देता है तो इसकी चमक अधिक बढ़ जाती है और ऐसी आकाशगंगा को सक्रिय आकाशगंगा कह दिया जाता है। आप इस बात का भी ध्यान रखें कि इस ऑब्जर्वेशन के अंदर में भारत की पहली स्पेस ऑब्जर्वेटरी एस्ट्रोसैट का भी योगदान रहा है। यहां से आप देख सकते हैं, इसमें एक शब्द आपको दिखाई पड़ता है पार्सेक। पार्सेक खगोलीय दूरी को रिप्रेजेंट करता है और एक पार्सेक के अंदर में 3.26 लगभग प्रकाश वर्ष होते हैं। प्रकाश वर्ष प्रकाश के द्वारा निर्वात में एक वर्ष में तय की गई दूरी को कहा जाता है। तो यहाँ पे जो टर्म्स यूज हुए हैं इन पर आप विशेष रूप से ध्यान रखें, खासतौर पे एक्टिव गैलेक्टिक न्यूक्लियर के ऊपर में। यह प्रश्न सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा में विगत वर्षों में पूछे गए प्रश्नों के खंड से है। यह प्रश्न 2014 की प्रारंभिक परीक्षा से लिया गया है। भुगतान संतुलन के संदर्भ में निम्नलिखित में से किससे ऑब्लिक किन से चालू खाता बनता है? व्यापार संतुलन, विदेशी परिसंपत्तियां, अदृश्यों का संतुलन, विशेष आहरण अधिकार। निम्नलिखित कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। भुगतान संतुलन किसी देश की अर्थव्यवस्था के द्वारा शेष विश्व के साथ जो व्यापार किया जाता है उसका एक लेखा जोखा होता है, जिसके अंदर में चालू खाता, पूंजी खाता आदि शामिल होते हैं। इसमें जब चालू खाता की हम लोग बात करते हैं तो इसके अंदर में मुख्य रूप से व्यापार संतुलन और अदृश्यों का संतुलन, जिसमें सेवाएं आदि शामिल होती हैं, इनको शामिल किया जाता है। विदेशी परिसंपत्तियां और विशेष आहरण अधिकार ये चालू खाता का हिस्सा नहीं होते हैं। आप लोग विशेष आहरण अधिकार अर्थात स्पेशल ड्राइंग राइट्स के बारे में कुछ बातें और ध्यान रखें। इसे आईएमएफ के द्वारा मैनेज किया जाता है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड इसका जो मूल्य है वो विश्व की पांच बड़ी मुद्राओं के आधार पर निर्धारित करता है, जिसमें अमेरिका का डॉलर, यूरो, जापान का येन, चीन का युआन और ब्रिटिश पाउंड को शामिल किया जाता है। तो इस प्रकार से पांच मुद्राओं के आधार पर इसका मूल्य निर्धारित करते हैं। सही जवाब आप सभी को दिख ही गया होगा इसमें एक और तीन, अर्थात सी इसका सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं Fact of the Day की। आज का प्रमुख तथ्य इस्लामिक स्टेट-खुरासान से संबंधित है, जिन्होंने हाल ही में काबुल एयरपोर्ट के आसपास धमाका किया है और कई लोगों की वहां पर जान चली गई है। स्टूडेंट्स, आप लोग इस बात का ध्यान रखें कि जब से तालिबान ने अफगानिस्तान के ऊपर में नियंत्रण स्थापित किया है, तब से लगातार इस्लामिक स्टेट के द्वारा तालिबान के खिलाफ एक मोर्चा खोल दिया गया है कि तालिबानियों ने अमेरिका के सामने समर्पण कर दिया है। ऐसी बातें इस्लामिक स्टेट की तरफ से कही जा रही हैं। इस्लामिक स्टेट-खुरासान इस्लामिक स्टेट के वैश्विक नेटवर्क का एक हिस्सा है। कहने को तो ये दोनों अलग-अलग दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन कुछ विशेषज्ञ ये कहते हैं कि हक्कानी नेटवर्क, जो कि मुख्य रूप से पाकिस्तान से संबंधित है, ये तालिबान और इस्लामिक स्टेट-खुरासान प्रोविंस के बीच एक मध्यस्थ की भूमिका निभा सकता है और इनको साथ में लाकर खड़ा कर सकता है। ऐसे में स्थिति और भयावह हो सकती है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस्लामिक स्टेट-खुरासान प्रोविंस खुद को इस्लामिक स्टेट कहने वाले चरमपंथी संगठन का क्षेत्रीय सहयोगी है और यह अफगानिस्तान और पाकिस्तान में सक्रिय है। इराक और सीरिया में जब इस्लामिक स्टेट अपने चरम पर था, तब 2015 में इसकी स्थापना की गई थी। अफगानिस्तान के पूर्वी प्रांत नंगरहार, जगह याद रखना आप लोग, में इसका ठिकाना है और यह क्षेत्र मुख्य रूप से मानव व्यापार और नशे की तस्करी के क्षेत्र के रूप में जाना जाता है। यह संगठन इस्लामिक स्टेट के वैश्विक नेटवर्क का हिस्सा है, जिसका मकसद पश्चिमी, अंतर्राष्ट्रीय और मानवतावादी ठिकानों को निशाना बनाना है। स्टूडेंट्स, करंट अफेयर्स के सेमिनार के लिए रजिस्टर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो सिविल सेवा की तैयारी के संदर्भ में ऐसी ही उपयोगी सामग्री आप तक समय से पहुंचती रहेगी। शुक्रिया।